तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि यह बहुत मुश्किल रहता है कि सीए इंटर में कॉस्ट जैसा सब्जिक्ट 1.5 डेस में आखिर कैसे रिवाइस करा जाए क्योंकि आर मतलब इतना बड़ा टास्क है तो इसको पाल साथ दिन में भी नहीं करा जा सकता तो 1.5 डेस में करना तो बहुत ही बड़ा टास्क ही यह बहुत सारे बच्चों के लाइक थौट्स रहते हैं डियूरिंग एक्जाम बट आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स ट्रिक्स बताने वाली हूं कैसे ऐसे कोई रिविजिन स् सब्जेक्ट है इसमें थियोरी का भी कुछ पोर्शन रहता है पर थियोरी का हम को क्या कैसे करना ही मैं आपको थोड़ा बाद में बताऊंगी सबसे पहले स्टार्ट करते कि आखिर प्रेक्टिकल सब्जेक्ट जो है उसको कैसे कितना सॉल्फ करें 1.5 डेस में तो सबसे पह करें कने रिट्रेंट करें आगां दो करना है और लेकिन बच्चों में तो पहले है इसा को ऑखनी प्रेट्ट ना करेत तो अब हम क्या करें अगर कोई कोई करें अगर उनसे लेने की सोच रहें तो आप गलत ट्रेक पे जा रहें और बिल्कुल सही जगा गए को कि मैं आपको बोल रहे हुआ कि अपको बिल्कुल भी मत करना क्योंकि हर परसन के हिसाब से difficult questions रहते हैं वो अलग-अलग होते हैं हो सकता है कि उसका difficult करावा question आपके लिए बहुत ईजी हो लेकिन आपके लिए difficult question वो उसके लिए जरूरी नहीं है तो दूसरे से questions लेकर उन पर dependent मत रहना कि और उसके मां करें questions करके चल जाते हैं और बाकी सब ठीक है रिटन प्रेक्टिस या नहीं तो कोई भी question अगर बड़ा basis पर आप कर सकते हो कि अधिकतर like 90% cases में ऐसा ही होता है कि question अगर बड़ा होगा या फिर वो चैप्टर में थोड़ा लास्ट में होगा तो वो questions होगा वो होलसम question होगा तो आपको हर चैप्टर में से फोलसम question find करना है जिस question में अल्मोस्ट सारे जो इस चैप्टर के वो cover हो गयो वो question के आपको रिटन प्रेक्टिस करनी है और बाकि जितने भी questions है उनको आपको ओवर्वियू करना है और एक बार देखने यह questions जो है मैं आईसे मॉडियूल से हाँ पर बात कर रही हूं तो इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ा आपको बताती है क्या आईसे मॉडियूल से आपको करना है आईसे मॉडियूल का एक भी question ऐसा नहीं होना चाहिए जो कि आपने छोड़ दिया हो कि उसकी questions as it is paper में बैठते है मतलब कि उसमें digits भी change नहीं होगी तो ऐसा question अगर आपके exam में कोई आ जाता है तो उसमें हमारा अलगी level का confidence होता है तो आपको कोई ऐसा question find करना है ICI module के questions है वो हो सकता है कि पीछे वाले questions हो या फिर उसके बीच में जो illustrations होते हैं वो भी हो सकता है कोई साभी question हो लेकिन हमको ICI module का हर एक question हर एक concept जब हमको पता होना चाहिए उसके बाद अगर आप किसी faculty की book से कर रहे हो तो फिर मुझे नहीं पता क्योंकि उसमें 500 questions रहते है तो इतना questions तो मुझे नहीं लगता कि सही होगा इस टाइम पर करना पर ICI module में 5-10 questions होते हैं तो उसमें इतना enough होगा क्या अगर आप एक question अगर solve कर रहे हो और दूसरे बाकी questions का अगर आप overview ले रहे हो तो यह बात होगी हमारा practical oriented thinking फिर इसमें जो theory रहती हो उसमें हमको confusion रहता है कि इसमें theory भी है practical भी तो किस पर ध्यान दे तो theory के लिए मैं आपको बताना चाहती हूं कि देखो आपके पास 2 options रहते हैं या तो आप उसी चैप्टर की theory जो है उस चैप्टर के practical के साथ साथ करते हो या पहले से practical करना चाहते हो और theory बात के लिए छोड़ना चाहत पाबर नहीं कर सकते हो कोई ना कोई चीज आपको sacrifice करने होगे तभी कोई ना कोई चीज आप अच्छे से यहां पर कर पाऊगे तो मेरे मेरे लिए हमेशा वह काम भी करता था क्योंकि मेरा क्या मानना है कि theory ऐसी चीज़े कि आप मन से भी लिख सकते हो पहले आपने पहले प सकते हो राइट ना तो इसमें कोई option नहीं बचता है हमारे पास तो theory हमेशा के लिए आप लास्ट में रखना पहले सारा प्रेक्टिकल और पोर्पोर्शन करने और फिर theory के लिए टाइम बचे तो ही आप करना वहना आपके लिए एक option ही रह सकता है कि आप theory हमने छोड़ भी पर पास हो सकते और आप theory मन से भी लिख सकते हो लेकिन practical questions के case में ऐसा नहीं रहता है जैसे कि अगर आप किसी question में बीच में अटक गए practical oriented question में तो क्या मन से कुछ भी लिखके आजाओगे कि ऐसा नहीं हो सकता नहीं और क्योंकि आपको पता है कि इसके आगी की process अगर में को थोड़ी बहुत understanding होनी उसकी जरूरी है नेक्स्ट में आपको आगे जो वीडियो में आपको मैं थोड़ी थोड़ी जो है वो tips देने वाली हूं और यह tips अगर आपके लिए work definitely करेगी क्योंकि इन्होंने मेरे लिए बहुत अच्छे से work करा था सबसे पहली tip में आपको देन सब्सक्राइब तो कोई बच्छे करते रहते हैं डीट नेचर के रहते हैं वह बोलते के नहीं हम तो यह करके रहेंगे किसी पहले कर रखाओ अगर एक्जाम आपसे नहीं बन रहा है तो इसका मतलब यह नहीं क्या पूरा उसी पहले ज्यान देतों आगे बहुत सारे question है जो करके उस पर अपना और ज्यादा time बिल्कुल भी ना दे वह question नहीं पर ही छोड़ दे क्योंकि उसके लिए आपको बात में भी time मिल जाएगा राइट ना लेकिन उसको छोड़कर आप बाकी सारे questions वह आगे बढ़ जाए क्योंकि आपने इसा नहीं करा तो फिर time management की बहुत दिक्कत हो जाती है तो इस बात का प्लीज ध्यान रखना नेक्स्ट चीज में आपको बताना चाहती हो कि फॉर्मेट का कॉस्ट के पर में अच्छे से ध्यान रख लेना जैसे कि पर्टिकुलर्स अमाउंट बीच में अगर कोई वर्किंग नोट से या फिर दो कॉलम से के क इन चीजों का जो है अच्छे से ध्यान रख लेना उसमें प्रॉपर फॉर्मेट के साथ वह कर लेना और बाकी जो क्वेशन से उसका फॉर्मेट एक बार ओवर्वीव कर लेना तो यह आपकी स्ट्रेजी रेखनी चाहिए बेसिक सी उसके बाद एक बात रहती है कि बहुत स च्छोटी मिस्टिक्स को ध्यान रखने के लिए हमारे माइंड वह बहुत जादा फोकस्ट होना चीजाम में दूसरे थौट्स आपके दिमाग में बिल्कुल भी नहीं आने चाहिए और अच्छे से लाइक क्योंकि हमको बाद में टाइम नहीं मिलता है पेपर से करने का एक सब्सक्राइब करें तो अगर आपने उसको अच्छे से लिखा है तो एक्जामिनर उसको देखेगा समझेगा कि अच्छा बच्चे ने यहां पर छोटी सी माइनर मिस्टेक कर दिए जिसकी वज़े से आगे उसका गलत हो गया तो वह आपको स्टेप मार्किंग भी देगा ठीक है लेकिन अगर आपने नहीं आ रहे हैं कि आपने कहां से क्या वह स्टेप लिखिए तो आपको ह सब्सक्राइब कर रहे हैं तो अच्छे से लाइक वाकिंग नोट्स के वाकिंग नोट्स में बता दिया तो इन सभी चीज़ों के एडिशनल मांक्स डेफिनेटली होते हैं मैं नेक्स्ट मैं ठोटी से अपको चीज़ बताना चाहते हूंよね बहुत सारे लुग क्यलक्लेटर के वाज़े से फशरें स्ट्राम में आजवा सब्कुर्यब तो मेरी मेरे हिसाब से इस वीडियो में मैंने आपको सारी चीज़ जो है रिलेटेड कॉस्ट के रिलेटेड वह सब कुछ लिमिटेड टाइम आपको बताने की कोशिश करी है और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना बूले चैनल को